नमस्कार बच्चों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है gurukul of sciences में। मैं dinesh Sharma और आप देख रहे हैं जी IAS मैथमेटिक्स। तो देखिए जी, आज का अपना टॉपिक है Moments. क्या है जी अपना Moments आज का टॉपिक है। तो समझते हैं सर Moments निकालते कैसे हैं, इनका यूज कहाँ पे होता है, ये आगे चल के हम समझेंगे कि Moments को जो है वो दो कोफिशिएंट निकालने के लिए यूज किया जाता है, beta one beta two. Beta one beta two की एप्लीकेशन क्या है सर, वो आने वाले कुछ ही सेशंस में आप समझ जाएंगे। तो देखिए जी, समझते हैं कि आप कैसे निकालते हैं Moments को। कहता है the rth moment of a variable x, the rth moment of a variable x about mean. आप सर moment निकाल रहे हैं किसके अबाउट? mean के अबाउट निकाल रहे हैं सर। किसके अबाउट निकाल रहे हैं? mean के अबाउट निकाल रहे हैं। Very good. Denoted by mu r is given by this formula. कहता है जी आपको कोई भी moment चाहिए, कोई भी moment चाहिए, आप इस फॉर्मूले से पूछे, ये भाई साहब हमें निकाल के देंगे। तो फॉर्मूले में देखिए क्या, यहाँ पे म्यू आर आपका लिखा हुआ है, इसको बॉक्स में पैक कर देते हैं सर। और ये अपना क्या हो गया, वन बाय एन, आप समझते ही हो, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हो गई, एफ आई हो गया, एक्स आई में से आप एक्स mean जो है वो माइनस कर रहे हो, उसकी पावर are ले रहे हो। आर क्या है सर, जिस भी moment की आप बात कर रहे हो। तो थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं इस पे, ऐसे ही अपना होता ना चाय पे चर्चा वाली बात जो होती है वो कर लेते हैं। आप देखो, मैं आपसे पूछ लूं क्या, अगर मैं बात कर रहा हूं सर जीरो moment की, जीरोथ moment, तो लिख लूं कैसे, फॉर जीरोथ moment आप आर को क्या पुट कर दोगे जी, बोलो बोलो बोलो, जीरो पुट करोगे क्या? वेरी गुड। तो देखो जी म्यू आर कैसे कन्वर्ट होगा, mu zero is equals to one by N, very good, summation I one से लेके एन तक है, समझा, हम समझते ही है तो है ना, F I X I minus mean की पावर कितनी आएगी सर, जीरो आएगी क्या? अच्छा आप मेरे को बात बता सकते हो, किसी की भी पावर जीरो क्या होती है सर, वन होता है। तो मैं बोल सकता हूं क्या ये चीज आपकी वन हो जाएगी, यहां पे क्या बचेगा अपने पास, सम ऑफ एफ आई। क्या बचेगा जी, सम ऑफ एफ आई बचेगा। Sir sum of F I क्या होता है, कर लो बात, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं sir. Sum of F I क्या होता है आपका, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। क्या होता है sum of F I, number of observation. तो यानी मैं कह सकता हूं क्या म्यू नॉट कितना है सर मेरा, वन बाय एन इंटू में एन, यही बात है जी, क्योंकि सम ऑफ एफ आई कितना होता है सर, एन होता है। एन से एन क्या कह रहे हो, कैंसिल हो जाएगा, वेरी गुड। तो मैं आपसे पूछ लूं क्या कि म्यू जो जीरोथ moment है सर उसकी वैल्यू कितनी होती है, वेरी गुड, उसकी वैल्यू होती है जी वन, है ना, वन अबव ऑल वन, ठीक। अब बात करते हैं सर जरा फर्स्ट moment की ना, तो फर्स्ट moment के लिए क्या पुट कर देंगे आर को सर, वन पुट करेंगे, वेरी गुड। तो यहां लिखते हैं for first moment, for first moment है ना, फर्स्ट moment तो देखिए जी यहाँ पे सर पुट कर देंगे mu one one by N, very good, I one से लेके एन तक, है ना, F I X I minus mean की पावर वन। अब देखो ये ना प्रॉपर्टी है सर, आपने पढ़ी भी होगी। प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर आप ये चीज निकालो, लाइक आप एक्स आई में से, इसको हम बोलते हैं डेविएशन अबाउट मीन, अगर आप मीन के अबाउट डेविएशन निकालो और उन सब डेविएशन का सम कर दो, मीन के अबाउट आप डेविएशन निकालो, उन सारी डेविएशन का सम कर दो, सर सम जीरो आता है आपका। क्या आता है सर? सम जीरो आता है। ये सीधा प्रॉपर्टी है, बेझिझक आपने यूज कर लेनी है। और अगर देखो आपका दिल गवाही नहीं देता है कि जी हो सकता है प्रॉपर्टी फेक हो, है ना, अगर आपका मन ऐसे कह रहा है तो क्वेश्चन देखेंगे हम, वहां पे मैं आपको ये जो है प्रॉपर्टी वेरीफाई करवा दूंगा, कोई मसला ही नहीं है। तो म्यू वन आपका कितना होता है सर? शून्य। अब बात कर लेते हैं सर सेकंड मोमेंट की। देखो तो लिखेंगे जी for second moment, for second moment, है ना, और यहाँ पे जो है अपना mu two, very good, mu two जो कैसे कैलकुलेट करेंगे sir, one by N summation, very good, I one से लेके एन तक F I X I minus mean इसका स्क्वायर। सर आप एक बार जरा दो तीन पन्ने पलटे पीछे के, आप चेक करें, ये आता है आपका वेरिएंस। क्या होता है सर आपका? ये वेरिएंस होता है। तो जो आपका सेकंड मोमेंट है वो किसके इक्वल आता है सर? वेरिएंस के इक्वल आता है। तो सेकंड मोमेंट हो गया आपका सिग्मा स्क्वायर। अब बात करते हैं सर थर्ड मोमेंट की। तो समझ गए ना आप, अपने को जो है चार मोमेंट चाहिए होते हैं। क्यों चाहिए होते हैं? ये आपको थोड़े ही टाइम में जस्ट पता लग जाएगा कि चार मोमेंट क्यों चाहिए होते हैं, क्या यूज है इनका। यूज भी देखेंगे सर, यूज। तो म्यू थर्ड की बात कर रहे हैं, देखो फोर लिख दिया मैंने बातों बातों में। तो one by N, very good, I one से लेके एन तक F I X I minus mean की पावर थ्री। समझ रहे हो ना सर, भावनाएं समझ गए ना। अब ऐसे ही अगर आप फोर्थ मोमेंट निकालोगे तो सर आपने पावर जो है फोर पे देनी है यहाँ पे, और तो यही करोगे, है कि नहीं है। तो देखो इस तरीके से फॉर्मूले हैं, आपको ध्यान क्या रखना है, जीरोथ मोमेंट जो हमेशा वन होता है, फर्स्ट मोमेंट हमेशा जीरो होता है, सेकंड मोमेंट आपका वेरिएंस के इक्वल होता है, थर्ड मोमेंट सर कैलकुलेट करना पड़ेगा और फोर्थ मोमेंट भी सर कैलकुलेट ही करना पड़ेगा। तो ये फॉर्मूला था मोमेंट निकालने का, थोड़ा सा हमने डिस्कस कर लिया है। इस पर सर एक देख लेते हैं न्यूमेरिकल, और तो क्या है अपना फंडा क्लियर हो जाना है फिर। तो सर देखो एक नन्ना मुन्ना सा क्वेश्चन है अपने पास। क्वेश्चन क्या कहता है जी, आपको फ्रीक्वेंसी गिवन है, आपसे चार मोमेंट पूछे हैं, जीरो वन टू थ्री। कितने पूछे हैं जी? चार मोमेंट पूछे हैं, जीरो वन टू थ्री। तो देखो चारों मोमेंट जो हम कैलकुलेट करेंगे, यहाँ पे जो है अपने को x गिवन है, अपने को f गिवन है। सबसे पहले अपने को mean चाहिए, क्योंकि अपन निकालना चाह रहे हैं सर moment about mean, हमने पढ़ा ही वो है क्योंकि, है कि नहीं है जी। तो इसका mean जो है ये मैंने कैलकुलेट किया हुआ है सर, चार आता है। आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखो आप इनका सम करेंगे तो ये आएगा आपका 256। कितना आएगा सर ये 256 आएगा इनका सम। और आपने mean कैलकुलेट करना है, सिंपल कर सकते हो, वरना आप जो है और भी, और भी मेथड यूज कर सकते हो जो हमने सीखे थे mean निकालते टाइम, है कि नहीं है सर। तो अभी ये आपको मालूम है कि जिसका mean आता है चार, कैसे पता है आप ये मान लो निंजा टेक्निक। तो यहाँ पे mean आपका है चार। मैं क्या करता हूं सर, मेरे को क्या चाहिए होता है X I minus X mean, इसको ना मैं जो है वो जेड लेट कर लेता हूं, तो थोड़ा आसान हो जाएगा ना, बार बार मेरे को ये नहीं लिखना पड़ेगा, मैं जेड ही लिखूंगा, ठीक। तो यहाँ पे मैं जेड लिखता हूं, जेड क्या है X I minus mean, mean कितना है सर आपका चार है, जीरो में से चार माइनस करोगे, माइनस का चार, माइनस का तीन, माइनस का दो, माइनस का एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, ये आ गया सर जेड आपका। अब देखो क्या होता है, आपको जैसे जीरोथ मोमेंट चाहिए वो तो वन ही होता है सर, उसमें तो कोई मसला ही नहीं है। आपको फर्स्ट मोमेंट चाहिए होता है वो जीरो होता है, और आपको जो है वो सेकंड मोमेंट चाहिए होता है, फिर थर्ड मोमेंट चाहिए होता है। तो सेकंड में क्या चाहिए होता है, एक्स आई माइनस एक्स, इसका पूरे का स्क्वायर चाहिए होता है अपने को, यानी जेड का स्क्वायर चाहिए, जेड का स्क्वायर भी चाहिए सर, जेड का क्यूब भी चाहिए, फिर अपने को एफ इंटू जेड भी चाहिए, अपने को एफ जेड स्क्वायर भी चाहिए, और सर अपने को फाइनली एफ जेड क्यूब भी चाहिए। क्यों चाहिए, आप फॉर्मूला देखोगे तो समझ जाओगे, देखो मैं आपको समझा भी दूंगा अभी। जेड स्क्वायर करते हैं सर, इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, नौ हो जाएगा, चार हो जाएगा, एक जीरो, फिर रिपीट होगा ये एक चार नौ सोलह। क्यूब करते हैं सर चार का, माइनस सिक्सटी फोर होगा, तीन का क्यूब कितना होता है सर, माइनस सत्ताईस होता है, दो का क्यूब कितना होता है, माइनस एट, माइनस वन का क्यूब माइनस वन, ये जीरो, ये वन, फिर सर रिपीट हो जाएगा, टू का क्यूब एट, फिर ट्वेंटी सेवन, फिर आपका सिक्सटी फोर, ठीक। अब सर एफ को मल्टीप्लाई करो जेड से, ये हो जाएगा आपका minus four, minus twenty four, minus fifty six, minus fifty six, zero, है कि नहीं है, चेक करते रहना भाई, फिफ्टी सिक्स, फिर रिपीट ही होगा पूरा ये ना, फिफ्टी सिक्स, फिर अपना हो जाएगा ये ट्वेंटी फोर और फिर अपना फोर।
फिर करेंगे सर एफ को जेड स्क्वायर से मल्टीप्लाई इसके साथ, ये हो जाएगा अपना 16 और ये हो जाएगा, अ, 72 और आठ जेड, आठ नहीं बहत्तर, ठीक है ना, हाँ चेक करते रहना भाई। इसको चार से करेंगे, चार अट्ठे कितना होता है सर, बत्तीस होता है, तो और चार दूनी आठ और तीन ग्यारह होता है। फिर छप्पन को करेंगे जेड स्क्वायर से, छप्पन ही आएगा। फिर सत्तर को करेंगे ज़ीरो आएगा, और छप्पन को अब ये रिपीट होगा पूरा, सेम ही वैल्यूज है क्योंकि आप देख लो भाई नीचे ना, देख लो आठ नहीं बहत्तर, अ, सोलह अट्ठाईस चौक ये रहा, चार अट्ठे बत्तीस एक सौ बारह, ठीक। एफ को करेंगे सर जेड क्यूब से मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्सटी फोर और यहाँ पे जो है मैं कैल्सी का हेल्प ले लूँ क्या, चलो वैसे ही कर लेते हैं। अ, ये हो जाएगा आठ सत्ते छप्पन, आठ दूनी सोलह और पाँच दो सौ, ये सोलह हो गया। अट्ठाईस को करेंगे इससे तो अठू अठू चौंसठ, छः आठ दूनी सोलह, सोलह और छः बाईस, चेक करते रहना भाई माइनस का। फिर इसको करेंगे Z minus one into fifty six minus fifty six, फिर seventy into zero is zero, फिर ये रिपीट होगा पूरा, fifty six two two four, two one six. ये क्वेश्चन ही ऐसा है कि रिपीट हो रहा है, आप चेक कर लो। एफ को मल्टीप्लाई करोगे जेड क्यूब से, ठीक। अब क्या चाहिए होता है सर आपको, सम चाहिए होता है, किसका, एफ जेड का सम चाहिए, एफ जेड स्क्वायर का चाहिए, एफ जेड क्यूब का चाहिए, जो फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग। आप देखें एफ जेड का सम जीरो आएगा सर, चेक कर लो, सेम पॉजिटिव सेम नेगेटिव। मैं आपसे ऐसे पूछ लूं क्या, एफ जेड का सम जीरो आएगा और एफ जेड क्यूब का भी सम क्या आएगा सर, जीरो आएगा। देखो इसका सर सम हमें निकालना पड़ेगा, तो इसका मैं सम निकाल लेता हूँ कैल्सी से। ये हो जाएगा सोलह प्लस सेवेंटी टू प्लस एक सौ बारह प्लस छप्पन इंटू में टू, ये आ रहा है सर पाँच सौ बारह आपका। इसका जो सम है एफ जेड स्क्वायर का, ये कितना आ रहा है सर, पाँच सौ बारह आ रहा है आपका, ठीक। ये देखो ये जीरो आ गया, मैं जिसकी बात कर रहा था ना। एफ जेड क्या है, जेड क्या है आपका सर, जेड है X I minus X mean. देख लो डेविएशन अबाउट मीन, अगर आप डेविएशन लेते हो मीन के अबाउट और सबका सम कर देते हो तो आंसर कितना आता है, जीरो। अब हम रेडी टू गो हैं अपने वो निकालने के लिए मोमेंट। तो देखो सबसे पहले जीरोथ मोमेंट क्या होता है सर, वन होता है, ये तो फिक्स है। और आपका फर्स्ट मोमेंट क्या होता है, जीरो होता है। ना मानो तो आप वैल्यू पुट कर लो, जब भी आंसर क्या आएगा सर, जीरो ही आएगा क्या। फिर सर हम कैलकुलेट करेंगे, देखो सेकंड मोमेंट, तो सेकंड मोमेंट के लिए म्यू टू ये क्या हो जाएगा, one by N summation I F X I minus X इसका स्क्वायर। इसको मैंने जेड लेट किया हुआ है तो मुझे एफ जेड स्क्वायर का सम चाहिए सर, ये रहा पाँच सौ बारह। तो म्यू टू कितना हो जाएगा second moment, one by two fifty six इंटू में फाइव वन ट्वेल्व, पाँच सौ बारह, तो म्यू टू कितना हो जाएगा सर, दो हो जाएगा क्या? वेरी गुड। इसको सर डाल दें बॉक्स के अंदर, चलो आप कह रहे हो तो कर देते हैं पैक, है कि नहीं है जी। अब सर देखो third moment mu three, mu three क्या आएगा, जीरो आएगा, क्यों, सम ही जीरो है। तो म्यू थ्री अगर हम करेंगे तो one by N F I Z I का क्यूब लिख दूं क्या मैं, क्योंकि यहाँ पे हमने इस चीज़ को जेड माना हुआ है, यहाँ क्यूब आएगा तो जेड आई का क्यूब। सर ये सम कितना है, जीरो है। अगर सर ये सम जीरो है तो म्यू थ्री कितना हो गया सर आपका, जीरो, और हम क्या बन गए, हीरो बन गए क्या। तो देखो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं इस पे, आसान था बड़ा ही क्वेश्चन। टेबल बनानी है आपने, फटाक से सॉल्व कर देना है, कोई मसला ही नहीं है सर। अभी क्या है इसमें ना बहुत सारी सब टॉपिक है एक तरीके से या कनेक्शन है। अ, अभी हम मीन के अबाउट निकाल रहे हैं, अभी बोलेगा आप किसी भी पॉइंट के अबाउट निकालो मोमेंट जो है, फिर कहेगा जी वो अपने कांस्टेंट है बीटा वन बीटा टू उनकी चर्चा करेंगे वो बता दो, तो वो सब आने वाले लेक्चर्स में करेंगे। मेरी तरफ से आज के लिए इतना ही था, शुक्रिया आप लोगों का आज के लिए टाइम देने के लिए। आपसे जल्दी मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।